सो गाइज यार काफ़ी सारे लोग होते हैं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते यार। पिछली हमारे कुछ चैनल पे थे, कुछ काफ़ी कोई थाउजेंड वीडियो समझ लो होने वाली थी, सेवन हंड्रेड क्रॉस हो गई थी, ठीक है। तो वो पूरा चैनल हमारा फाइव थाउजेंड सब्सक्राइबर वाला डिलीट हो गया। तो तीन साल की मेहनत थी, तो अब इस चैनल पे काम करने का दिल ही नहीं करता, पर आपके लिए मैं वीडियो बनाता हूँ। तो काफ़ी सारे लोग ना अभी भी चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ही वीडियो देख रहे थे। मेक श्योर चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। सो गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hey what's up, welcome back to another brand new video. तो गाइज इस चीज़ का काफ़ी लोगों को काफ़ी देर से इंतज़ार था गाइज। सो इस वीडियो का gameloop lag fix ultimate part two. So आप जब विंडो इंस्टॉल करते हो तो उसके बाद आपको क्या करना होता है, अगर आप ये कर लोगे आपके gameloop का काफ़ी हद तक lag fix हो जाएगा। एंड आपका शटडाउन में प्रॉब्लम जो आ रही थी पहले lag fix के पैक से और बाकी चीज़ आ रही थी वो भी नहीं आएंगे, ठीक है। सो ये करने से पहले आपने रिस्टोर पॉइंट बना लेना है, ठीक है, सबसे पहले, ठीक है। मैं इंट्रो मिंट्रो नहीं कर रहा ताकि वीडियो लंबी ना बने। तो रिस्टोर क्रिएटर रिस्टोर पॉइंट कर लेना है। एंड रिस्टोर पॉइंट करने के बाद जो सी ड्राइव है आपकी जिसको रिस्टोर करना है सर्विस की वालों को, एंड यहाँ पे इसका इसको क्रिएट करना है, ठीक है। क्रिएट करने के बाद यहाँ पे बैकअप लिखना है, बैकअप बिफोर पैक अप्लाई, मतलब कि पैक अप्लाई से पहले का जो बैकअप है वो बैकअप ले लिया, ठीक है। इधर कुछ सेकंड लगेंगे आपको, बस ये पूरा क्रिएटर रिस्टोर पॉइंट बना देगा, पूरा बैकअप बना देगा। फिर जब आप इसको सिस्टम को रिस्टोर करना चाहो सिंपली रिस्टोर कर सकते हो, सारी रजिस्ट्री वही वाली आ जाएंगी, ठीक है। सो ये this point was created successfully. जब सिस्टम रिस्टोर करना चाहोगे आपके पास यूँ करके रिस्टोर का आ जाएगा। देखो जो मैंने बैकअप बनाया हुआ वो यहाँ पे मुझे मिल जाएगा, ठीक है। सो ये सीन है, ठीक है। एंड उसके बाद क्या करना है, आपने ओके कर देना। ओके करने के बाद अब हम सारा अपना पैक अप्लाई करेंगे। आपको ना सबसे पहले डिस्कॉर्ड सर्वर में ना मैंने ये डाउनलोड फाइल्स में ऊपर जाओगे डिस्कॉर्ड सर्वर में सबसे पहले डाउनलोड फाइल होंगी, उसमें lag fix का पैक था ना, उसके नीचे lag fix पैक टू है, ठीक है। डिस्कॉर्ड में मैंने इसलिए डाला है, मेक श्योर यहाँ पे किसी फाइल के अंदर कुछ ऐसा होता है जिसकी वजह से मीडिया फायर वाले इस चीज़ को डिलीट कर देते हैं डिस्कॉर्ड के अंदर, ठीक है, इस चीज़ को डिलीट कर देते हैं और ये लिंक ख़राब हो जाता है। तो मैं इधर एडिट करके सिंपल यहाँ से चेंज कर सकता हूँ डिस्कॉर्ड में, ठीक है। सो अगर मैं अगर वीडियो के नीचे लिंक दूंगा, अगर मिसाल के तौर पे मैं दस जगह लिंक दे दूं तो मुझे दस जगह ही चेंज करना पड़ेगा। अब मैं दस जगह सेम डिस्कॉर्ड का लिंक दूंगा तो मुझे सिर्फ डिस्कॉर्ड में चेंज करना पड़ेगा। तो इसलिए मैं डिस्कॉर्ड में देता हूँ चीज़ें, तो इसलिए डिस्कॉर्ड में रख लो। कुछ एक्स्ट्रा फाइल भी होती है तो मैं इसको एडिट करके इसके अंदर ही अपलोड कर दिया करूँगा, ठीक है। सो मेक श्योर आपने डिस्कॉर्ड पर जाके डाउनलोड करना है, सही है। एक बार डिस्कॉर्ड इंस्टॉल कर लो अपने कंप्यूटर में या ब्राउज़र पे जाके एक बार अकाउंट बना लो, फिर आपकी सारी झंझट खत्म हो जाएगी, ठीक है। जिसको नहीं बनाना आता है डिस्कॉर्ड नहीं यूज़ करना आता, how to make a Discord server, Discord लिख दो सिर्फ आ जाएगा डिस्कॉर्ड अकाउंट, ठीक है, सही है। और सर्वर का नीचे लिंक होगा, क्लिक करके डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हो। और दूसरी बात, यहाँ पे lag fix पैक को एक्सट्रैक्ट फाइल कर लोगे यूँ करके, ठीक है। मेरे पास ऑलरेडी है तो मैं ये येस टू ऑल दोबारा कर दूंगा, सेम ये। जब भी आप विंडो करते हो ना आपको कुछ चीज़ें करनी पड़ती हैं, ठीक है। सबसे पहले मैं gameloop lag fix pack में जाता हूँ, तो यहाँ पे देखो मेरे पास अभी आपके मैंने दो बार कर लिया तो इसमें मेरे पास ये lag fix पार्ट टू आ जाएगा, ठीक है। आपके पास सारा lag fix का पार्ट टू आ जाएगा पूरे का पूरा।
सिंपल। तो ये करने के लिए सबसे पहले मैं जाता हूँ अपने ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लेता हूँ, ये वाले सारे, ठीक है। सो सबसे पहले अगर आपका डायरेक्ट एक्स ये नहीं हुआ, इसको राइट क्लिक दबा के रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करो। एंड ये डायरेक्ट एक्स होता है जो कि कुछ डिपेंडेंसीज रहती होती है पीसी के अंदर, तो उसको इंस्टॉल कर देता है। मेरी ऑलरेडी हुई हुई है तो इसलिए ही इंस्टॉल नहीं करेगा इस चीज़ को, एरर दे देगा मुझे। अगर आपका भी हुआ हो तो मतलब आपका ऑलरेडी हुआ हुआ है उसके अंदर, ठीक है। अगर आपका नहीं हो रहा तो आपका ऑलरेडी हुआ हुआ होगा, ठीक है। और इनिशियलाइज कर रहे हैं एंड थोड़ा सा वेट करेंगे, और साथ में मेम रिडक्ट को भी इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है। मेम रिडक्ट को भी सिंपल इंस्टॉल करना है, next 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 and next करके नेक्स्ट एंड फिनिश। ये हो गया मेम रिडक्ट ऑन। अब मैं इसका बाद में कहानी बताऊंगा ये चीज़ करती क्या है, अभी सिर्फ मेम रिडक्ट ऑन है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे देखो ये इंस्टलाइज कर रहा है अभी, और उसके बाद पार्क कंट्रोलर को रन येस कर लो एंड पार्क कंट्रोलर को इंस्टॉल करेंगे। लैंग्वेज इंग्लिश ही, एग्री, नेक्स्ट, और फिर नेक्स्ट इंस्टॉल सी ड्राइव में, ठीक है। ये पार्क कंट्रोलर भी हमारा हो गया इंस्टॉल, ठीक है। अच्छा, अब इसकी हम थोड़ी सी सेटिंग करेंगे और उसके पहले हम क्विक सीपीयू को भी इंस्टॉल करेंगे सिंपल, ठीक है। एंड यहाँ पे नेक्स्ट नेक्स्ट इंस्टॉल, ठीक है, एंड येस करूँगा and copy run new files finish and yes करूँगा। अब क्विक सीपीयू को भाई येस करते जाओ, इंस्टॉल करते जाओ, चारों के चारों आपने इंस्टॉल। ये देखो एरर आ गया, मतलब ये ऑलरेडी हुआ हुआ है, ठीक है। मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ। एंड क्विक सीपीयू भी हो गया मेरे पास, पार्क कंट्रोलर भी हो गया, ठीक है, और मेरे पास मेमोरी डक भी हो गया, सही है, सारी चीज़ें हो गई। अब मैं जाता हूँ यहाँ पे, सबसे पहले आपने क्या करना है, यहाँ पे बिटसम हाई परफॉर्मेंस। अगर आपके पास यहाँ बिटसम हाई परफॉर्मेंस शो नहीं हो रहा तो आपने पहले हाई परफॉर्मेंस में जाना है, इसको अप्लाई करना है और मेक एक्टिव करना है और अप्लाई करना है, और फिर आपके पास बिटसम हाई आ जाएगा नीचे, ठीक है। फिर बिटसम हाई परफॉर्मेंस करके इसको अप्लाई कर देना है, मेक एक्टिव भी कर देना, ठीक है। मेक एक्टिव, यहाँ पे मेक एक्टिव हो गया देखो यहाँ पे, और इसको अप्लाई कर देना, ठीक है। और उसके बाद आपने पावर ऑप्शन में जाना है एंड इधर देखो बिटसम हाई परफॉर्मेंस है, ठीक है, ये चेक कर लेना है। और उसके बाद आपने कुछ भी नहीं करना है, जस्ट एक और जगह होती है यहाँ पे, हाँ ये रहा बिटसम डायनेमिक बूस्ट पे जाना है और यहाँ पे भी आपने जाके बिटसम हाई परफॉर्मेंस कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे बिटसम हाई परफॉर्मेंस करने के बाद ओके कर देना और इसको भी ओके कर देना है। और अब यहाँ पे आना है क्विक सीपीयू के अंदर, ठीक है। क्विक सीपीयू दोबारा ओपन कर लेना है, जैसा कि मैं दिखाता हूँ आपको। एंड क्विक सीपीयू इधर है एंड क्विक सीपीयू को ओपन करना है। क्विक सीपीयू को ओपन करने के बाद यहाँ पे भी हम वही बिटसम हाई परफॉर्मेंस देंगे और ऑल कोर्स एक्टिवेट जो होते हैं वही करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे ऑलरेडी मेरे ख्याल में पावर पॉइंट होगा, ये रहा बिटसम, यहाँ बैलेंस है तो आपने वापसी बिटसम हाई, पहले मैं बैलेंस करके एक्टिवेट कर देता हूँ, ठीक है। आपने क्या करना है, बिटसम हाई परफॉर्मेंस में जाना है और सेट टेक्स एक्टिव कर देना है, ठीक है। ये भी वही काम करता है, ठीक है, और ये होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद इतना करना है और इधर एक और चीज़ होती थी, किधर गया, एंड अप्लाई कर देना है, यस। एंड उसके बाद और कुछ तो नहीं है इसके अंदर, और कुछ देख लेते हैं, कोई एक्स्ट्रा चीज़ है तो हम कर देंगे, वैसे ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। बस ठीक है, हमें वही करना था, ठीक है। यहाँ पे बिटसम हाई परफॉर्मेंस बस, और कुछ भी नहीं, ठीक है। एंड इसके बाद आपने क्या करना है, इसको कर देना है क्लोज, क्योंकि देखो यहाँ पे पूरा सब कुछ वीआईपी चल रहा है। एंड इसको कर दो क्लोज, एंड क्लोज करने के बाद मेम रिडक्ट हमारा ऑन है। अब इसको राइट क्लिक दबाओ एंड यहाँ पे ना जाके इसकी सेटिंग कर सकते हो कि स्टार्ट मिनिमाइज आज जब भी सिस्टम स्टार्ट हो ना, लोड ऑन सिस्टम स्टार्टअप, ये ऑन हो जाए, ठीक है। जैसे ही पीसी ऑन होगा तो ये भी ऑन हो जाएगा। और दूसरी बात, इसकी आप राइट क्लिक दबा के सेटिंग कर सकते हो, क्लीन एवरी। यहाँ पे एक मिनट, ये थोड़ा साइड पे दिख रहा होगा, मैं कैमरे को ना साइड पे ले जाऊँ। इसके ऊपर राइट क्लिक करोगे, ये रहा, ये मेमोरी डक्ट है, ठीक है। एंड यहाँ पे अभी सेटिंग में जाते हो, सेटिंग में जाने के बाद देखो यहाँ पे ये रहा लोड ऑन सिस्टम स्टार्टअप पे मैंने क्लिक किया था, ठीक है। उसके बाद आप क्या करते हो, राइट क्लिक प्रेस करके इसको क्लीन एवरी अगर कर देते हो, क्लीन एवरी सिक्स मिनट मैंने किया हुआ है, तो ये हर फाइव फाइव मिनट कर दिया मैंने। अब ये ऑन रहेगा बैकग्राउंड में, ठीक है। और ये हर फाइव मिनट बाद ना इस तरीके से मेरी मेमोरी क्लीन कर देगा। अभी तो मैंने खुद क्लिक किया है, पर ये हर फाइव मिनट के बाद ना मेरी मेमोरी क्लीन करेगा और बता देगा कितनी मेमोरी क्लीन करी है, इधर नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। जैसे मैं इधर क्लीन मेमोरी करता हूँ ना तो ये बताएगा नोटिफिकेशन के साथ और वो भी आ जाएगा, ठीक है। फिलहाल मैंने नोटिफिकेशन ऑफ किया है, बट ये क्लीन करता रहेगा, सही है, ताकि गेम खेलते वक्त सामने ना आए, ओके। और ये ये करने के बाद आपको अप्लाई करने के बाद इस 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 जो पैक के अंदर ना रजिस्ट्री रजिस्ट्री वगैरह बहुत कम है, ठीक है। इस पैक के अंदर रजिस्ट्री वगैरह बहुत कम है, सही है। ये करने के बाद तुमने पीसी इंस्टॉल किया, जाहिर सी बात है, अपना कंप्यूटर इंस्टॉल किया है, नई विंडो इंस्टॉल की है, सॉरी, तो उसके लिए तुम्हें क्या करना होगा, फिक्स हाई सीपीयू यूजेज की ये दो चीज़ें करनी होंगी। पहले तो सुपर फैच, ठीक है, डिसेबल सुपर फैच, इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर से रन करोगे। जो टास्क मैनेजर के अंदर दो सर्विसेज ले रही होती है ना, सुपर फैच और सिस्टम मेन, सिस मेन की जो सर्विसेज बहुत ज़्यादा सीपीयू यूज़ कर रही होती हैं, ये वही चीज़ होती है, ठीक है। इस तरीके से run as administrator disable system main को भी कर देना, ठीक है। तो यहाँ पे भी देखो सक्सेसफुल हो गई है। एंड इसको बंद करने के बाद सिंपल आपने क्या करना है, डिफेंडर कंट्रोल को पहले आपने अपना डिफेंडर जाना है, डिफेंडर ऑफ करना है। अगर आप कोई ऐसा काम करते हो, अपनी यूएसबियाँ लगाते हो काफ़ी सारी पीसी में, अगर आप कोई ऐसा काम करते हो जिससे आप वायरस से बचना चाहते हो, आपके विंडोज़ में मालवेयर ना आए, फिर आप रियल टाइम प्रोटेक्शन को सिर्फ यहाँ से बंद करके गेम खेलो। अगर आपको इस चीज़ से मतलब कोई मसला नहीं है कि आपको पता है कि कौन सी चीज़ इंस्टॉल करूँगा वायरस आ जाएगा, अगर आपको खुद को पता है तो फिर आप इसको यहाँ से डिफेंडर कंट्रोल में जाके इसकी सर्विसेज को ऑफ कर सकते हो, ठीक है। वो कैसे, वो मैं बताता हूँ। पहले मैं इसको एक्सट्रैक्ट फाइल करूँगा दोबारा, क्योंकि उसने वो वाली डिलीट कर दी है, ठीक है। एंड दोबारा जाता हूँ मैं, और मेरे ख्याल में उसने वो डिलीट कर दिया मे बी। एंड मेरे ख्याल में ये मर्ज फाइल है, नहीं, इधर एक और फाइल आती थी डिफेंडर की, एंड वो नहीं तो मैं लिंक डाल दूंगा उसका भी, ठीक है, डिस्कॉर्ड के अंदर इधर ही। सो वैसे उससे बंद कर बंद हो जाता है, ठीक है, पूरा डिफेंडर बंद हो जाता है, डिफेंडर कंट्रोल पूरा बंद हो जाता है, ठीक है, इसमें पड़ी भी नहीं अभी। तो वो क्या करता है, डिफेंडर का कंट्रोल पूरा बंद करता है। पर मैं आपको सीधा मशवरा दूंगा, पूरा कंट्रोल मत बंद करो, ठीक है। आप बाद में खुद ही बोलोगे क्या किया मैंने। सो मैं आपको ये मशवरा दूंगा, आप सिर्फ यहाँ से इसको यहाँ से ऑफ ऑन करो, पूरा कंट्रोल इसका बंद नहीं करो। चाहे पीछे थोड़ी सी भी सिक्योरिटी चल रही है, कुछ परसेंट ले रहा है एंटी मेलवेयर, तो उसको ये देखो ये ले रहा है ग्यारह परसेंट अभी, ठीक है, कुछ परसेंट भी ले रहा है, चलने दो, वरना आपके कंप्यूटर में वायरस आ जाएगा। ये कुछ सेकंड के लिए लेगा, फिर थोड़ा कम हो जाएगा खुद वो। देखो वन पॉइंट एट पे चले गया भाई, यहाँ से ऑफ कर दो, आपकी मर्जी, ऑन भी रहेगा कुछ देर के लिए लेगा, हल्का फुल्का, ठीक है। एंड उसके बाद इंक्रीज वीडियो मेमोरी, अब आपकी अगर फोर जी बी रैम है तो ये क्या करता है, थोड़ी सी प्रायोरिटी इंक्रीज कर देता है उसकी, ठीक है। सो अब अगर फोर जी बी रैम है ये, अगर सिक्स जी, अगर एट जी बी से ज़्यादा है तो ये कर दो, या एट जी बी, तो मेरी एट जी बी ज़्यादा है, मैं इसको मर्ज करूँगा, येस करूँगा एंड उसके बाद मैं इसको भी येस करूँगा और ओके कर दूँगा। ये करने के बाद सिंपल आपने सब कुछ हो गया। अब आपके पीसी के अंदर अगर विजुअल सी प्लस प्लस नहीं हुए हुए, ये, ये विजुअल सी डिस्ट्रीब्यूटेबल होते हैं, गेम सॉफ्टवेयर वगैरह को बहुत तरीके से चलाते हैं। अक्सर आपने देखा होगा रन टाइम एरर आता है, काफ़ी कुछ एरर आता है, वो इसकी वजह से आते हैं, इंस्टॉल नहीं होते। तो आपने राइट क्लिक दबा के रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है और येस करना है, सबको राइट क्लिक दबा के रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। अब मेरा तो ऑलरेडी इंस्टॉल है, ये मैंने बंद कर दिया क्योंकि मेरा ऑलरेडी ये इंस्टॉल हुआ है, सारे इंस्टॉल हुए हैं। आपने रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके करोगे ना तो ये येस का ऑप्शन नहीं पूछेगा आपसे, एक बार पूछेगा और ये बार बार फिर सारे इंस्टॉल कर देगा तरी, तरीके से, ठीक है, लाइन वाइज। एंड उसके बाद एक स्टार्टअप का फोल्डर है, ये आपको क्या करना है, जब भी आप पीसी ऑन करो, ठीक है, आपने ये चीज़ें करनी है, ठीक है। पर उसके बाद उससे पहले ये टाइमर रेजोल्यूशन और M S I model tool है, इसको भी आपने अपने पीसी में रन करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर से येस करने के बाद जिस जिसकी प्रायोरिटी हाई नहीं की हुई ना आपने उसकी हाई कर देनी है, सिर्फ ग्राफिक कार्ड की और अपने इंटरनेट के अडॉप्टर की, ठीक है। और मैंने साटा की की हुई है। ये देखो यहाँ पे आर एक्स फाइव सिक्सटी सीरीज़ का, यहाँ पे आपने जाके जैसे अनडिफाइन है ना, हाई करना है और फिर अप्लाई कर देना है, ठीक है। सिंपल यहाँ पे जो हाई करना है कंट्रोलर है और ये नेट का इंटरनेट भी हाई कर देना है और फिर अप्लाई कर देना, ठीक है। अप्लाई करने के बाद इसको यहाँ से क्रॉस कर दो बस। अब जब भी आप पीसी ऑन करो ना, आपने सबसे पहले अनपाक सीपीयू को चेक करना है ऑन करके कि यहाँ पे मेरी बिटसम हाई परफॉर्मेंस या कोई और है। तो अब ये देखो बिटसम हाई परफॉर्मेंस है, ठीक है। अगर नहीं हुई तो यहाँ पे एक्टिव करके अप्लाई कर देना है। सो ये ऑलरेडी एक्टिव है, ठीक है। एंड उसके बाद आपने कैशे क्लीनर, कैशे क्लीनर को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके यूज़ करना है, ठीक है। gameloop ओपन करने से पहले जब भी आप पीसी एक बार ऑन करो अपना, जैसे ही आप स्टार्टअप पीसी करते हो ना, तो ये चीज़ आपने करनी है। ये सारा कैसे डिलीट हो जाएगा, ठीक है। मैंने भी अभी पीसी ऑन किया, ठीक है। ये आफ्टर अ विंडो एक बार आपने सारी सेटिंग कर लेनी है। ये करने के बाद आपने पास टाइमर रेजोल्यूशन होना है, आपने वो यूज़ करना है, ठीक है। सिंपल, थोड़ा सा वेट करेंगे हम होने का, और थोड़ा थोड़ा वेट करेंगे, ठीक है। सारा कैसे, और टाइमर रेजोल्यूशन को आपने राइट क्लिक प्रेस करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर से इसको भी रन कर लेना है। अब आप जब आप रन कर लोगे इसको तो इसको मैक्सिमम कर देना, ठीक है। और ये करने के बाद सिंपल आपने दिस पीसी में जाना है एंड यहाँ पे प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद सॉरी यहाँ पे राइट क्लिक दबा के इधर प्रॉपर्टीज़ में जाना है, माई कंप्यूटर की प्रॉपर्टीज़ में चले जाओ और यहाँ पे फिर एडवांस सिस्टम सेटिंग में चले जाओ। यहाँ जाने के बाद एडवांस में जाके यहाँ पे परफॉर्मेंस में चले जाओ और फिर एडवांस में जाके और यहाँ पे बैकग्राउंड सर्विस कर देना। आपके प्रोग्राम होगा, आपने बैकग्राउंड सर्विस कर देना, ठीक है। और ये करने के बाद आपने चेंज में जाना है। चेंज में जाने के बाद यहाँ पे ऑटोमेटिकली होगा, ठीक है। आपने ऑटोमेटिकली से हटा के एंड यहाँ पे जो जो अब सी ए सिस्टम मैनेज कर दो, ठीक है, सेट कर दो। और अगर अदर है और अदर में जिसके अंदर आपका टेम्प का फोल्डर पड़ा है, मेरे ख्याल में मेरे इसमें ई में पड़ा है, ठीक है, तो मैं इसको भी सेट मैनेज, और आप सबको ही कर सकते हो, ठीक है।
सेट मैनेज, और यहाँ पे ऊपर सिस्टम मैनेज साइज़ करना है सेट, ठीक है, ये कर देना। सबको कर दो तो ज़्यादा बेटर है, वरना जिसमें सिर्फ टेम्प का फोल्डर और वो पड़ा है उसको कर दो। मैंने सबको ही कर दिया, ठीक है। ये करने के बाद येस करो और उसके बाद आपको अपना पीसी रीस्टार्ट करना पड़ेगा, ठीक है। पीसी रीस्टार्ट, अब देखो यहाँ पे मेमोरी कितनी इंक्रीज होगी, पैकिंग साइज और ड्राइव कितनी मेमोरी इंक्रीज होगी, ठीक है। और यहाँ पे उसके बाद ये, और यहाँ से आप एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस करके smooth edges, slide open and smooth scroll list और शो विंडो कंटेंट, बस ये कर दो, show thumbnail instead of icon, ठीक है। इतना कुछ कर सकते हो एंड अप्लाई ओके कर दो, ठीक है। ये मैंने फिर ज़्यादा चीज़ें सेलेक्ट करा दी ताकि आपको अजीब सा ना लगे। देखो अभी ये भी हमारा सही चल रहा है बट हमारा रिस्टार्ट लेटर, ठीक है। एंड कितनी जल्दी ओपन हो रहा है सब कुछ, ठीक है, ये कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको थोड़ा, मैं स्मूथ पसंद करता हूँ कि स्मूथ तरीके से ओपन हो, ठीक है, एनिमेशन जैसे होता है स्मूथ तरीके से ओपन हो, ठीक है, मैं वो चीज़ पसंद करता हूँ, तो मैं उस तरीके से मैं बाय डिफ़ॉल्ट में वैसे ही रखता हूँ, क्योंकि जिसको अगर आपको गेम खेलनी है तो आप वो कर सकते हो, ठीक है। मैं लेट्स विंडो चूज़, जो विंडो चूज़ करते हैं मैं उस हिसाब से करता हूँ, ठीक है। मैं, मेरा ये है कि ठीक है, वो आपकी मर्ज़ी, आप उसको कर सकते हो। देखो यहाँ पे थोड़ा सा स्मूथ होके खुलता है ना, तो मुझे ये चीज़ अच्छी लगती है। और ये हो गया, और ये होने के बाद बस आपको अपने जाना है गेम ग्राफिक सेटिंग में, ठीक है। ग्राफिक सेटिंग में यहाँ पे ग्राफिक सेटिंग ये रही, ठीक है। ग्राफिक सेटिंग में जाने के बाद आपने ब्राउज करके देखो यहाँ पे सारी, यहाँ पे ए ओ डॉट एक्सी भी डाल देनी है, ये सारी डाल देनी है, ठीक है, सब के सब डाल दो यहाँ पे, यहाँ तक कि ए डी बी भी उठा के डाल दो इधर। और उसके बाद ऑप्शन में जाके हाई परफॉर्मेंस कर दो सबको, ठीक है, सबको हाई परफॉर्मेंस कर दो, ठीक है, सबको बारी बारी हाई परफॉर्मेंस कर देना, ऑप्शन में जाके मैंने ऑलरेडी किया हुआ है, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद ये करने के बाद सिंपल है और कुछ भी नहीं करना आपको ना। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको देखना है यहाँ पे ना आपके पास कौन सा ग्राफिक कार्ड है, ठीक है। अब मैं ये ए एम डी की सेटिंग बता रहा हूँ, जिसके पास ए एम डी नहीं है वो एनवीडिया की भी कर सकता है। सो गाइज आपने अपना ग्राफिक ए एम डी का सेटिंग ओपन कर लेनी है, ठीक है। ए एम डी की सेटिंग ओपन करने के बाद अभी मैंने यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, आपने ऐड करने के बाद यहाँ पे अगर ए एम डी का आपके पास आपने ई स्पोर्ट कर देना है, यहाँ पे एंटी लैग इनेबल कर देना है, ठीक है। और इमेज शार्पनिंग अगर आप करोगे तो इस पर लोड पड़ेगा, आपके जी पी पर लोड पड़ेगा। सो आप इसको डिसेबल करके भी खेल सकते हो, थोड़ा सा लैग कम हो जाएगा। पर अगर आपकी शार्प नहीं हो रही, आईपैड रेजोल्यूशन कुछ और है, तो आप इधर से इमेज शार्पनिंग ऑन कर सकते हो, ठीक है। सो और दूसरी बात क्या कहते हैं, और ये हो गया बस सिंपल। एंड वर्टिकल रिफ्रेश को कुछ नहीं छेड़ना, बाकी डिसेबल एंड बस सिंपल इतनी सी सेटिंग कर लो, बहुत होती है। एंड इसकी बिल्कुल डिटेल से जो सेटिंग होती है वो मैं लेके आऊँगा अलग वीडियो में ए एम डी की। एंड एनवीडिया का जब मेरे पास कार्ड आएगा मैं वब कर लूँगा, वरना मैं किसी और के पीसी के ऊपर वीडियो बना के आपको दे दूँगा। सो मेक श्योर आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करोगे, आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। एंड जितने लोग भी देख रहे हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि पहले हम फाइव थाउजेंड सब्सक्राइबर पर थे, हमने बहुत मेहनत की थी, बट अब हमारा चैनल ही रहा, तो इसलिए अभी देखो एक हफ्ते बाद मैंने वीडियो डाली है। मेरा दिल ही नहीं करता वीडियो बनाने का, पर मैंने सिर्फ आपके लिए वीडियो बनाई है। सो डिस्कॉर्ड में जाके वो लिंक मिल जाएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना, इंस्टाग्राम को मत करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना, और डिस्क्रिप्शन में मिल, लिंक मिलेगा मेरे न्यू सॉन्ग का, जाके सुन लेना। नया रैप सॉन्ग तुम्हारे भाई ने बनाया था, जाके सुन लेना, उस चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। गाइज मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।